सुप्रभात दोस्तों, कैसे हैं आप सब। श्री अष्टावक्र गीता, अष्टावक्र जी और Raja Jank के बीच का संवाद। अष्टावक्र जी Raja Jank के स्वयं को जानने संबंधी प्रश्नों और मुक्ति संबंधी प्रश्नों को उत्तर देते हुए कहते हैं, अहम कर्तेत्यहम मानम महाकृष्णा ही दंशता नाहम कर्तेति विश्वासामृतम पीत्वा सुखी भवा। वे एक मुख्य समस्या की ओर Raja Jank जी का ध्यान आकर्षित करते हैं कि हमें अपने जानने में और या फिर हम जो करते हैं उसमें हमारी जो मुख्य समस्या है वो क्या है। अहम कर्तेत्यहम मानम, मैं करता हूँ, ऐसे अहंकार रूपी भयंकर काले सर्प द्वारा तू डसा गया है। नाहम कर्तेति विश्वासामृतम पीत्वा सुखी भवा, अब मैं करता नहीं हूँ, ऐसे विश्वास रूपी अमृत को पीकर सुखी हो जा। अर्थात इसका मतलब क्या है कि मनुष्य की जो मूल प्रवृत्ति होती है, मनुष्य ये सोचता है कि जो भी कुछ मेरे द्वारा किया जा रहा है उसका करने वाला मैं ही हूँ। जब और जब वो कुछ भी करता है उससे कोई अच्छा काम हो जाता है या उससे कोई गलत काम होता है, गलत काम के लिए वो दुखी रहता है और अच्छे काम का वो क्रेडिट पाना चाहता है। उसे लगता है कि लोग उसका समर्थन करें, उसकी प्रशंसा करें, उसे यश प्राप्त हो, लेकिन इन सभी चीज़ों से वो मोह में फंसता हुआ चला जाता है। मैं करता हूँ ऐसे अहंकार रूपी भयंकर काले सर्प, मैं करता हूँ की भावना को एक भयंकर काले सर्प सर्प की उपमा दी गई है। यानी कि जब व्यक्ति के अंदर ये भाव उत्पन्न होता है कि ये जो कुछ किया जा रहा है वो करने वाला मैं हूँ, तो उसके अंदर अहम भाव की उत्पत्ति होती है, जो कि एक भयंकर डसने वाले काले सर्प के समान है। अर्थात हमें ये नहीं मानना चाहिए कि जो भी कुछ कर रहा हूँ वो मैं हूँ, क्योंकि हम करने वाले नहीं हैं, हम दृष्टा हैं। मैं करता नहीं हूँ ऐसे विश्वास रूपी अमृत को पीकर सुखी हो जा। तुम करता नहीं हो, तुम केवल दृष्टा हो। जो कुछ हो रहा है, जो तुम कर रहे हो या फिर जो कुछ और कर रहे हो, जो तुम कर रहे हो उसे भी तुम देख रहे हो, और जो कुछ दुनिया के अन्य लोग, अन्य मनुष्य, अन्य जंतु जो कुछ कर रहे हैं उसे भी तुम देख ही रहे हो। तुम कुछ कर नहीं रहे हो। एको अष्टावक्र गीता का ही एक दूसरा श्लोक है, एको दृष्टासि सर्वस्य मुक्त प्रायोसि सर्वदा अयम एवि ते बंधो द्रष्टारम पश्य क्षेत्रम। अर्थात एको दृष्टासि सर्वस्य, तुम इस संपूर्ण दृश्य प्रपंच के एकमात्र दृष्टा हो और मुक्त प्रायोसि सर्वदा, और सदा सर्वदा मुक्त ही हो। अयम एव ही ते बंधो द्रष्टारम पश्य क्षेत्रम, और तुम्हारा एकमात्र बंधन यही है कि तुम दृष्टा को स्वयं से पृथक समझते हो, तुम स्वयं को कर्ता समझते हो। अहम कर्तेत्यहम, यानी कि मैं करता हूँ, यही तुम्हारी सबसे बड़ी भूल है। तुम कर्ता नहीं हो, तुम केवल दृष्टा हो। इस शरीर के द्वारा, जिस शरीर को तुमने धारण किया हुआ है, उस शरीर के द्वारा जो भी किया जा रहा है उसको भी तुम केवल देख रहे हो, और अन्य शरीरधारी जो कुछ कर रहे हैं उसे भी तुम केवल देख रहे हो, तुम कुछ कर नहीं रहे हो।
अब इसका मतलब क्या है करने का? हम अगर इसे सामान्य भाषा में समझे तो हमें एक लगेगा कि नहीं, सब कुछ तो हमारे द्वारा ही किया जाता है। जब तक हम अपनी इंद्रियों के द्वारा, हमारे हाथ पैर कर्म इंद्रियों के द्वारा जब तक हम कुछ नहीं करते तब तक तो कुछ होता नहीं है। लेकिन असल में ऐसा नहीं है। जो कुछ हो रहा है उसका हम निमित्त मात्र हैं, बाकी जो कुछ हम केवल देख रहे हैं इस संसार को होते हुए, बहते हुए। अगला श्लोक है अपने स्वरूप को जानने संबंधी। एको विशुद्ध बोधो अहमिति निश्चय वही नाम प्रज्व प्रज्वलाय ज्ञान गहनम वीत शोक सुखी भवा। एको विशुद्ध बोधो अहमिति, मैं एक शुद्ध बोध मात्र हूँ। इस निश्चय की अग्नि द्वारा अज्ञान रूपी गहन वन को जलाकर शोक से मुक्त हुआ तू सुखी हो जा। उन्हें सुखी होने, अपने आप के, अपने आप का जान, अपने आप को जान लेने के बारे में बात करते हुए Raja Jank को वो बताते हुए अष्टावक्र जी कहते हैं कि मैं एक शुद्ध बोध मात्र हूँ। बोध मात्र मतलब जिससे संज्ञान है, जो इस संपूर्ण दृश्य प्रपंच का संज्ञान लिए हुए है, जो इसका बोध रखता है। बोध मतलब जो जैसा है, जो जैसा हो रहा है उसे उसी रूप में जो जान रहा है वह मैं हूँ। इस निश्चय की अग्नि द्वारा अज्ञान रूपी गहन वन को जलाकर शोक से मुक्त होकर सुखी हो जा। शोक का मूल कारण क्या है? शोक का कारण केवल यही है कि हम ये मानते हैं कि संसार में जो भी कुछ हो रहा है वह सब हमारे द्वारा किया जा रहा है, और जब हम अपने आप को कर्ता मानते हैं तो दुखी होना स्वाभाविक है। हम अपने आप को कर्ता ना माने, केवल एक दृष्टा माने तो दुख का कोई कारण शेष नहीं रहेगा। और हम इस इस अज्ञान से, अज्ञान क्या है? अपने आप को कर्ता जानना, अपने आप को करने वाला जानना, यही अज्ञान है। हमें अपने आप को करने वाला नहीं जान करके देखने वाला एकमात्र दृष्टा जानना है। अब दृष्टा और कर्ता, इनका मतलब क्या है? देखो, जब हम स्वयं को एक, हम आपस में मनुष्यों को या जीव जंतुओं को एक दूसरे से अलग समझते हैं, वह दूसरा है, तुम तुम हो, मैं मैं हूँ, वो राम है, वो मोहन है, इस तरह के अलग अलग नाम से हम जाने जाते हैं, लेकिन मूल रूप में हम सब एक ही हैं। जल और लहर का उदाहरण देकर बताया जा सकता है कि पानी में लहरें होती हैं और वो लहरें अपने आप को अलग समझती हैं, लेकिन असल में क्या लहरें कहीं पर हैं? लहरें तो कहीं पर है ही नहीं। अगर आप लहर को छूने का प्रयास करोगे तो आप पानी को छुओगे, मूल रूप में पानी ही है। वही अलग अलग, कोई छोटी लहर, कोई बड़ी लहर, कोई क्षणिक लहर, कोई दीर्घकाल तक जीवित रहने वाली लहर, इस तरह की लहरों के रूप में वो दिखाई देता है। यही अज्ञान है। स्वयं को लहर रूप में जानना, स्वयं को कर्ता रूप में जानना ही अज्ञान है। और मूल रूप में हम जल हैं, यानी हम दृष्टा हैं जो इन सब लहरों का मूल कारण है और उन लहरों को बनते बिगड़ते देख रहा है। वास्तव में लहर कहीं है ही नहीं, वो तो केवल जल है।
तो एको विशुद्ध बोधो अहमिति निश्चय वहीन नाम प्रज्वलाय ज्ञान गहनम वीत शोक सुखी भव। सुखी होने का एकमात्र तरीका यही है कि हम कर्म तो करते रहें। देखो यहाँ पर कर्म ना करने, कर्म नहीं करना है ऐसी बात कहीं पर भी नहीं कही गई है। बस ये जानते हुए कर्म करना है कि मैं केवल एक दृष्टा हूँ। श्रीमद् भगवद गीता का जो श्लोक है, कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन, ये भी इसी से रिलेटेड है कि आपका कर्म पर ही अधिकार हो, उसके फल पर नहीं। और कर्म पर अधिकार होने का मतलब क्या है? ऐसा लग सकता है कि दोनों विरोधाभासी श्लोक है, एक कह रहा है कि कर्मण्येवाधिकारस्ते और दूसरा कह रहा है कि तुम करता नहीं हो, और कर्म को करने वाला ही कर्ता होता है। लेकिन यहाँ पर जो मुख्य समझने की बात यह है कि कर्म पर हमारा अधिकार है और हम कर्म भी हम ही करेंगे, लेकिन स्वयं को एक दृष्टा रूप में मानकर कर्म करेंगे। हम कर्म करने का क्रेडिट नहीं लेंगे कि ये कर्म मेरे द्वारा किया गया है तो मुझे इसका फल प्राप्त होना ही चाहिए। बस हमें इस प्रकृति के अनुसार, इस प्रकृति के नियमों के अनुसार, हमारे संबंधों के अनुसार हमें कर्म करते हुए चलना है। इस संसार के दायित्वों की हमें पालना करनी है और उस पालना करते हुए ही हमें स्वयं को निश हमें हमेशा हर परिस्थिति में जानना है कि हम केवल एक दृष्टा मात्र हैं, कर्ता नहीं। धन्यवाद।